नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नए वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ Oppo F19 Pro Plus या फिर F19 Pro, आपके पास F19 series का कोई भी मोबाइल है तो उसको आप यहाँ पे हार्ड रीसेट कैसे कर सकते हैं, यानी कि पैटर्न लॉक यहाँ पे कैसे तोड़ सकते हैं। तो यहाँ पे पैटर्न लॉक तोड़ने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे पहले तो अपना फ़ोन को स्विच ऑफ कर लेंगे। फ़ोन यहाँ पे आपका स्विच ऑफ हो गया है। अब यहाँ पे आपको पावर बटन दबाना है और यहाँ पे जो वॉल्यूम डाउन बटन है इसको आपको एक साथ ऐसे प्रेस करना है। एक साथ प्रेस करेंगे और बीप आने के बाद आप यहाँ पे छोड़ देंगे। तो आपके सामने इस टाइप से रिकवरी ऑप्शन खुल के सामने आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको ये जो इंग्लिश वाला सेलेक्टेड है, ऑलरेडी ग्रीन कलर का है, तो इसे आप यहाँ पे पावर बटन से सेलेक्ट कर लेंगे। और इसके बाद यहाँ पे आपको ऐसे नीचे लेके आना है, वॉल्यूम डाउन बटन से वाइप डेटा पे आपको क्लिक करना है। आप ऐसे टच करके भी क्लिक कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको क्या करना है, फॉर्मेट डेटा पे क्लिक करना है और ये जो नंबर है ये आप यहाँ पे डायल कर देंगे। ये जो लिखा हुआ है ना स्क्रीन पे ज़ीरो फाइव ज़ीरो थ्री, और इसके बाद आपको फॉर्मेट पे क्लिक कर देना है। सक्सेसफुली हो चुका है। आप यहाँ पे इसको ओके कर लेंगे, वेट कर लेंगे। रिबूट हो रहा है आपका फ़ोन। कई बार होता है ना टच करने के बाद यहाँ पे वो रिबूट पे ही ऑटोमेटिकली टच हो जाता है, तो ये ऑटोमेटिकली आपका रिबूट हो जाता है। अदरवाइज़ ओके करके आपको रिबूट पे क्लिक करना था। तो इस टाइप से आप यहाँ पे सेटअप कर लेंगे अपने फ़ोन का, जैसे आप सेटअप करते हैं तो नॉर्मल तरीके से। तो और नए फ़ोन का सेटअप कैसे करना है इसके लिए अलग से वीडियो बना रखी है, चैनल पे विजिट करके देख लीजिएगा। तो चलिए गाइज़, मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।